ओम शांति। अमरनाथ बाबा संगम युग पर आकर हम पार्वतियों को अमर कथा सुनाकर अमरपुरी का मालिक बना रहे हैं। जो इस अमर कथा को जीवन में धारण करते, अर्थात श्रीमत पर चलकर श्रेष्ठ बनते, वही अमरपुरी का मालिक बनते हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज के 13 दिसंबर 2021 के महावाक्यों को। किन बच्चों का गला घुट जाता है, बुद्धि से ज्ञान बिल्कुल निकल जाता है। जो निंदा करते हैं, जो चलते चलते अपवित्र बन जाते हैं, जो मायावी मनुष्यों में जाकर मिल जाते हैं, जो पढ़ाई को छोड़ बाप को फारकती दे देते हैं। जो बच्चे बाप को फारकती देते, उनका क्या परिणाम होता? पतित बन जाते, गला घुट जाता, पढ़ाई छूट जाती, खान पान गंदा हो जाता, मायावी मनुष्यों से जाकर मिल जाते, कभी किसी को ज्ञान सुना नहीं सकते। क्या होने से क्या होता है? श्रीमत पर पूरा चलेंगे तो श्रेष्ठ बनेंगे, बुद्धि साफ नहीं है तो रतन ठहर नहीं सकेंगे। जब पवित्र रहेंगे तो बुद्धि का ताला खुलेगा, देही अभिमानी बनेंगे तो बुद्धि में रतन ठहरेंगे, उल्टी मत पर चलेंगे तो पतित भ्रष्टाचारी बनेंगे, अपवित्र बनेंगे तो सब बुद्धि से निकल जाएगा। हम स्वर्ग में जाते हैं तो बाप विश्रामी हो जाते हैं, कोई ज्ञान नहीं उठा सकते तो भागंती हो जाते हैं। जब सतयुग में हैं तो पुनर्जन्म भी सतयुग में ही लेते हैं। बाप को साथी बनाओ तो माया दूर से ही मूर्छित हो जाएगी। दिनचर्या में हर कार्य बाप के साथ करो तो माया डिस्टर्ब नहीं कर सकती। संगम युग पर शिव बाबा कौन से कर्तव्य करते हैं? वर्षा देते, सदगति देते, श्रेष्ठ बनाते, पार ले जाते, वारिसों को रचते, सुखधाम ले चलते, निष्काम सेवा करते, काल पर जीत पहनाते, भक्तों को भक्ति का फल देते, अमरपुरी स्वर्ग का मालिक बनाते। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। निष्कामी, ज्ञान सागर, पतित पावन, बेहद का बाप, अमरनाथ बाबा, स्वर्ग का रचयिता, सृष्टि का मालिक। Aaj ki Murli के अनुसार गायन कौन कौन से? सेकंड में जीवन मुक्ति, सतगुरु का निंदक ठौर ना पाए, अम्मा मरे तो हलवा खाना, बीबी मरे तो हलवा खाना। सतयुग में क्या होता है और क्या नहीं? पवित्रता, सब श्रेष्ठाचारी, संपूर्ण निर्विकारिता, विष नहीं होता, माया नहीं होती, विकारों से जन्म नहीं होता।
हमें किन बातों की धारणा करनी है? अपनी कथनी और करनी एक करनी है। श्रेष्ठाचारी बनने के लिए अपनी सब खामियां निकाल श्रीमत पर चलना है। बुद्धि में ज्ञान रत्नों की धारणा देही अभिमानी बनकर करनी है। ज्ञान की धारणा के लिए सबसे मोह निकाल एक बाप में ही मोह रखना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम अपनी कमियों को, खामियों को निकालने और कथनी तथा करनी को समान बनाने पर अटेंशन दें और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा Aaj ki Murli की कौन सी पॉइंट ने आपके दिल को छुआ जिसे धारण करने का पुरुषार्थ करेंगे। ओम शांति।